स्वागत है आपका Free GK Quiz channel पे। मेरा नाम है किरण भाबर। आज का हमारा टॉपिक है विधानसभा। विधानसभा से जुड़ा ए टू जेड सारा कंसेप्ट इस वीडियो में क्लियर करवाऊंगी और साथ ही साथ 50 इंपॉर्टेंट MCQs भी कवर करवा दूंगी। वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि इस टॉपिक से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। पाँच मिनट का कंसेप्ट है, इसे आप ध्यान से सुने। इसके बेसिस पे आप 50 इंपॉर्टेंट MCQs आराम से सॉल्व कर लोगे। देखिए, हर राज्य में विधानमंडल में एक राज्यपाल और विधानसभा होना कंपलसरी है, ठीक है। लेकिन विधान परिषद को बनाना या ना बनाना उसी राज्य के विधानमंडल के ऊपर ये छोड़ रखा है, ठीक है। आज मैं पढ़ाऊंगी विधानसभा। मैं विधानमंडल, राज्यपाल, मंत्री, ये विधान परिषद, मंत्री परिषद, मुख्यमंत्री पढ़ा चुकी हूँ और इनके ऊपर MCQs भी करवा चुकी हूँ, ठीक है। तो देखिए, हमारे हर राज्य में विधानमंडल, राज्यपाल और विधानसभा से मिलके बनी है। हर राज्य में विधान परिषद नहीं है, कुछ कुछ राज्यों में है, ठीक है। तो बच्चों ध्यान से सुनिएगा, विधानमंडल के तीन अंग हैं, राज्यपाल, विधानसभा, विधान परिषद। अंग हैं ये तीन। विधानमंडल के दो सदन हैं, एक विधानसभा, दूसरा विधान परिषद। विधानसभा को निचला सदन या फिर निम्न सदन भी कहा जाता है। ओके, देखिए विधानसभा में जो भी मेंबर आते हैं इनको हम खुद चुनकर भेजते हैं, ठीक है। 18 साल से ऊपर व्यक्ति इनको वोट डालते हैं और जीत कर ये यहाँ पर आते हैं। ओके, इसलिए इसे लोकप्रिय सदन भी कहा जाता है, राज्य का लोकप्रिय सदन। यहाँ पर हर राज्य में कम से कम 500 सदस्य हो सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं, और 60 से कम सदस्य किसी भी हाल में नहीं होना चाहिए, ठीक है। और इसका सदस्य बनने के लिए 25 साल की उम्र होना आवश्यक है और वो व्यक्ति पागल नहीं होना चाहिए, भारत का नागरिक होना चाहिए और किसी लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए। ओके, देखिए बच्चों, जो विधानसभा है उसका जो बहुमत दल का नेता है वही हमेशा मुख्यमंत्री बनता है, और जो मंत्री परिषद है ये पूरी तरह से उत्तरदायी होती है विधानसभा के प्रति। मतलब कि विधानसभा में अगर एक भी मंत्री के खिलाफ अविश्वास का प्रस्ताव आ जाता है तो पूरा मंत्री परिषद त्यागपत्र दे देता है। ओके, ये चीज़ समझ में आई आपको? देखिए विधानसभा है तो इसकी अध्यक्षता करने के लिए दो व्यक्ति हैं, एक विधानसभा का अध्यक्ष है और दूसरा विधानसभा का उपाध्यक्ष है, ठीक है। जो अध्यक्षता करता है, मतलब आप देखिए बच्चों, एक वीडियो सर्च करिएगा कि विधानसभा में आ, क्या होता है एक्चुअल में, है ना। विधानसभा का वीडियो सर्च करिएगा यूट्यूब पे तो आपको वहाँ पर जो राज्य की विधानसभा है वहाँ पर जो होता है वो आपको सीधा दिख जाएगा, ठीक है। तो वहाँ पर एक अध्यक्ष बैठा रहता है जो ये बोलता है ना कि अब आप खड़े होइए, अब आपकी बारी है, अब आप चर्चा करें, आपका सवाल पूछे, आपका जवाब दे। वो इस तरह से जो बोल रहा है ना व्यक्ति वहाँ पर सामने बैठ के, वो बच्चों अध्यक्ष होता है। और एक उपाध्यक्ष होता है, अगर अध्यक्ष एब्सेंट है तो उपाध्यक्ष अध्यक्षता कर लेगा, ठीक है। देखिए हर राज्य में विधानसभा बनाना है, ये कौन सा अनुच्छेद कहता है? अनुच्छेद 170 ऐसा कहता है। ओके बच्चों ध्यान रखिएगा, मैं एक ट्रिक से भी याद करवा दूंगी आपको कि हर राज्य में 60 से ज़्यादा सदस्य होने चाहिए, कम नहीं होने चाहिए। लेकिन तीन ऐसे राज्य हैं जैसे जी से गोवा, एम से मिजोरम और एस से हो गया सिक्किम। तीन ही ऐसे राज्य हैं जहां पर 60 से कम सदस्य हैं। देखिए किस राज्य में कितनी सीटें होंगी ये डिपेंड करती है सन 97 की जनगणना पर, ठीक है। 1971 में जो गण-, जनगणना हुई थी उसके ऊपर डिपेंड करता है कि कितने सदस्य किस राज्य में होने चाहिए, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें मैं आप लोगों को MCQs करवाते हुए समझाती चलूंगी, ठीक है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, बहुत ही सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन करके समझाई हैं। ओके, हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, राज्य विधानसभा का गठन संविधान के किस अनुच्छेद के तहत किया जाता है? ठीक है, तो अनुच्छेद 170 में लिखा हुआ है कि हमारे देश के हर राज्य में विधानसभा होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन राज्य की विधानसभाओं के निर्वाचन का प्रावधान करती है? तो अनुच्छेद 170। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किसी राज्य की विधानसभा में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? कितने हो सकते हैं? 500 हो सकते हैं, लेकिन 60 से कम सदस्य नहीं होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट, किसी राज्य विधानसभा के सदस्यों की न्यूनतम संख्या कितनी हो सकती है? 60 हो सकती है, ठीक है, इतनी हो सकती है, इससे कम नहीं होना चाहिए। ओके, अब इस क्वेश्चन को ध्यान से सुनिएगा। भारतीय संविधान का यह प्रावधान करता है कि भारतीय संविधान यह प्रावधान करता है कि किसी भी राज्य विधानसभा में 60 से कम सदस्य नहीं हो सकते। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य इसका अपवाद है? ठीक है, इसका विपरीत है। 60 से कम तो नहीं होना चाहिए, लेकिन तीन ऐसे राज्य हैं। ट्रिक है मेरे पास, इसे याद करिएगा, जी एम एस, ठीक है, जी एम एस, जी से गोवा, एम से मिजोरम, एस से, अ, सिक्किम, ठीक है, गोवा, मिजोरम, सिक्किम, ये तीन ऐसे राज्य हैं जहां पर 40, गोवा से 40 है, मिजोरम से भी 40 है और सिक्किम से 32 है, ठीक है। ये देखिए 60 से कम है यहाँ पर सदस्य, सिर्फ तीन ऐसे राज्य हैं, गोवा, मिजोरम, सिक्किम, गोवा, मिजोरम और ये सिक्किम, ठीक है, याद हो जाएगा। गोवा भी 40, मिजोरम भी 40, सिक्किम 32, ठीक है। तो ये है सिक्किम, सिर्फ 32 ही सदस्य। बच्चों क्योंकि डिपेंड करता है कि आपके राज्य में कितने, अ, जनसंख्या है, है ना। 1971 में जो भी जनगणना हुई है उसी के आधार पर सारी सीटें बटी हुई हैं। चाहे आप केंद्र की बात कर लो, चाहे आप संसद के सदनों की बात कर लो, या फिर आप ये विधानमंडल के सदनों की बात कर लो, ठीक है, यही गणना चलती है 1971 की। ओके, उसके बाद संविधान में संशोधन होता रहा और हर बार 10-10 साल के लिए इसी इसी जनगणना को आधार बनाया गया कि इसी के आधार पर सीटें बटी होंगी, ठीक है, क्योंकि ये चीज़ फिक्स कर दी उन्होंने। आज देखोगे आप तो हर राज्य की जनसंख्या कुछ अलग हो चुकी है पहले से, है ना, तो इस हिसाब से सीटें भी ज़्यादा हो गई हैं, लेकिन हम पहला पुराना ही लेकर चल रहे हैं। तो जैसे ये मैंने आपको बताया जी एम एस गोवा, मिजोरम, सिक्किम, तो उस समय 1971 में इनकी पॉपुलेशन इतनी कम थी कि यहाँ से सीटें ज़्यादा आ ही नहीं रही थी, ठीक है, इसलिए सिर्फ 40, 40 और यहाँ से ये 32, सिर्फ इतनी ही सीटें आ पाई। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कहाँ विधानसभा अस्तित्व में नहीं है? ठीक है, ध्यान रहे केंद्र शासित प्रदेशों में विधानसभा और विधान परिषदें नहीं होती हैं, लेकिन फिर भी तीन ऐसे केंद्र शासित प्रदेश है, तीन ऐसे संघ है जहां पर विधानसभा भी है, जैसे कि एक पुदुचेरी है, ठीक है, एक दिल्ली भी है और एक है हमारा जम्मू कश्मीर, ठीक है। जम्मू कश्मीर पहले राज्य हुआ करता था, उसके बाद उसको केंद्र शासित प्रदेश में लाए तो उसके विधान परिषद को हटा दिया गया पूरी तरह से, लेकिन विधानसभा को रखा गया है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्या पूछा इनसे आपसे कि निम्नलिखित में से कहाँ विधानसभा अस्तित्व में नहीं है। पुदुचेरी एक संघ शासित प्रदेश है, लेकिन फिर भी यहाँ पर विधानसभा है। दिल्ली खुद एक केंद्र शासित प्रदेश है, लेकिन यहाँ पर भी विधानसभा है, ठीक है। गोवा तो राज्य है, तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? लक्षद्वीप। लक्षद्वीप एक केंद्र शासित प्रदेश है, लेकिन यहाँ पर विधानसभा नहीं है, ओके। उस संघ राज्य का नाम बताइए जहां निर्वाचित विधानसभा एवं मंत्री परिषद है, ठीक है। संघ राज्य मतलब केंद्र शासित राज्य, ठीक है, जहां पर केंद्र सीधा नियंत्रण कर रही है अपना, उस राज्य का नाम बताइए जहां पर विधानसभा और उसका उसमें मंत्री परिषद भी है, है ना। अभी मैंने आपको बताया जैसे पुदुचेरी, पुदुचेरी हो गया, दिल्ली हो गया और हमारा जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है। जम्मू कश्मीर पहले राज्य हुआ करता था, 370 हटने के बाद एक केंद्र शासित प्रदेश बना, तो उसके विधान परिषद को पूरी तरह से खत्म कर दिया गया, लेकिन विधानसभा को रखा हुआ है। नेक्स्ट, भारत के किन किन संघ शासित क्षेत्र में विधानसभा अस्तित्व में है? कौन कौन से संघ शासित में है? अब इसका आंसर आपको पता होगा प्यारे बच्चों, दिल्ली व पुदुचेरी। यहाँ पे जम्मू कश्मीर भी अगर लिखा जाएगा तो वो भी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य में विधानसभा सदस्यों की संख्या सबसे अधिक है? सबसे अधिक संख्या किस राज्य की विधानसभा में है? तो वो है उत्तर प्रदेश में, ठीक है, क्योंकि 1971 में इसकी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा थी, तो उस हिसाब से करीबन 403, ठीक है, 403 सीटें आ रही थी उत्तर प्रदेश से, ओके। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किन दो राज्यों में जोड़ों में विधानसभा सीटों की संख्या बराबर हो जाती है? ठीक है, यहाँ पर बहुत सारे विधानसभाओं वाले राज्य लिखे हुए हैं, लेकिन कौन से ऐसे दो राज्य हैं जिनकी सीटें बिल्कुल बराबर हैं? तो हरियाणा व छत्तीसगढ़, ठीक है, हरियाणा और छत्तीसगढ़ की देखें तो नब्बे नब्बे, ठीक है, नाइन्टी नाइन्टी सीटें हैं हरियाणा व छत्तीसगढ़ की, ओके, याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट बच्चों, उत्तर प्रदेश की विधानसभा में सदस्यों की संख्या कितनी है? अभी मैंने बताया 403, 403, ओके, और ये सबसे ज्यादा है। असम विधानसभा में कितने सदस्य हैं असम के इसमें? तो वह 126, ओके। चलिए नेक्स्ट, विधान, सॉरी, बिहार विधानसभा में सीटों की कुल संख्या कितनी है? बिहार में, ठीक है, बिहार में कितनी है? 243, कितना? 243। नेक्स्ट क्वेश्चन, विधानसभा के प्रत्येक सदस्य कम से कम कितनी जनसंख्या का प्रतिनिधित्व कहते हैं? देखिए 1971 में देखा गया कि जो पिचहत्तर हजार जनसंख्या है, है ना, पिचहत्तर हजार जनसंख्या है, उसके ऊपर एक व्यक्ति आएगा जो विधानसभा का सदस्य बन सकता है, ठीक है। तो अगर जिस राज्य में बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है तो उस हिसाब से उतनी ज़्यादा सीटें निकलेंगी, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? 75,000, है ना, पिचहत्तर हज़ार के ऊपर एक व्यक्ति आता है, इसलिए कहते हैं पिचहत्तर हज़ार का एक प्रतिनिधित्व होता है, ठीक है। तो जिस राज्य में ज़्यादा जनसंख्या है उस हिसाब से उतनी वहाँ की सीटें निकलती जाएंगी। कौन से साल की जनगणना है प्यारे बच्चों? 1971, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, सामान्यतः विधानसभा का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? है ना, 5 साल का ही होता है, ओके। हर विधानसभा का जो कार्यकाल है वो 5 साल का है। अब ये क्वेश्चन थोड़ा समझने वाला है। जम्मू कश्मीर राज्य के विधानसभा का कार्यकाल कितने साल का है? बच्चों अगर आप पुरानी बुक पढ़ेंगे तो वहाँ 6 साल लिखे रहेंगे, बिल्कुल सही है वो भी, लेकिन आज 2021 में अगर ये क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आंसर रहेगा 5 साल। बच्चों ध्यान रहे, अनुच्छेद 370 हटाने के बाद जम्मू कश्मीर में बहुत सारे चेंजेस किए गए। सबसे बड़ा चेंज, इसको एक राज्य से हटा करके एक केंद्र शासित प्रदेश में भेजा गया, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर एक नॉर्मल राज्य नहीं है, ये एक केंद्र शासित प्रदेश है। इसके विधान परिषद को समाप्त करके विधानसभा को बनाए रखा। विधानसभा का जो साल कभी 6 साल का हुआ करता था कार्यकाल, अब 5 साल का कर दिया गया। I hope आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट, राष्ट्रीय आपातकाल में के उद्घोषणा के परिवर्तन रहने की स्थिति में विधानसभा की अवधि को कितने समय के लिए बढ़ाया जा सकता है? ठीक है, तो देखिए 1 साल के लिए। इसका मतलब अगर हमारे देश में आपातकाल की घोषणा हो चुकी है तो ऐसे में चुनाव नहीं हो सकते, तो जो विधानसभा है उसका 1 साल और बढ़ा दिया जाएगा, ठीक है, 1 साल और बढ़ा दिया जाएगा क्योंकि चुनाव होंगे नहीं। चलिए नेक्स्ट, सर्वप्रथम किस राज्य की विधानसभा का विघटन उसके प्रथम बैठक होने से पहले ही कर दिया गया? देखिए आप जानते हैं कि राज्य की विधानसभा को भंग किया जा सकता है, ठीक है, लेकिन पूरी तरह से, हाँ नहीं, हाँ, विधानसभा को भंग किया जा सकता है, विधान परिषद को कभी भी भंग नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो विधानसभा को भंग कर दिया गया पहली बैठक होने से पहले ही, तो ऐसा कौन सा राज्य था वो? हमारा केरल राज्य, ठीक है। हमारे देश का केरल राज्य ऐसा राज्य था जिसकी विधानसभा की पहली बैठक भी नहीं हुई और उसको भंग कर दिया गया।
नेक्स्ट, विधानसभा की सदस्यता के लिए उम्मीदवार को कितने वर्ष से कम का नहीं होना चाहिए? 25 वर्ष, ठीक है, 25 साल से ज्यादा उम्र का होना चाहिए, 25 साल भी चलेगा। वो भारत का नागरिक होना चाहिए, वो किसी लाभ के पद पे नहीं होना चाहिए। हमारा संविधान कहता है लाभ का पद वो होता है जैसे कोई गवर्नमेंट टीचर, कोई पुलिस के अधिकारी, ठीक है, या फिर कोई भी जिस, जिसको भत्ते वगैरह मिल रहे हैं या फिर सरकार पैसा दे रही है, ठीक है, वो व्यक्ति नहीं होना चाहिए। लेकिन बच्चों कोई मंत्री होना या फिर कोई सदन का व्यक्ति होना वो कभी भी लाभ के पद पे नहीं आता है, ठीक है। ये जो निर्वाचित होकर जो जाते हैं ना नेता, राजनीतिक वाले लोग, ये कभी भी लाभ के पद के नहीं कहलाते हैं। जो एग्जाम क्रैक करके गवर्नमेंट जॉब में जॉब पा लेते हैं ना, वो एक्चुअली लाभ का पद कहता, कहलाता है। हमारा भारत का संविधान ऐसा कहता है, ठीक है। तो वो लाभ का पद का इंसान कभी भी ये राजनीति में नहीं जा सकता, ठीक है। पहले उसको चीज छोड़नी पड़ेगी, उसके बाद जरूर जा सकता है, लेकिन उस पद पर होते हुए कभी नहीं जा सकता। I hope आपको ये समझ में आ रहा होगा। और तीसरी बात कि वो पागल नहीं होना चाहिए वो व्यक्ति, ओके। नेक्स्ट, विधानसभा की गणपूर्ति कोरम कुल संख्या का कितना हिस्सा होता है? गणपूर्ति कोरम मतलब देखिए एक तरह से क्लास है, विधानसभा एक तरह से क्लास है, ठीक है। उसका एक मॉनिटर होता है जिसे हम अध्यक्ष कहते हैं। मॉनिटर का क्या काम होता है, ये बताना कि ए तुम शांति से बैठ जाओ, तुम आओ, चलो यहाँ पर चैप्टर रीड करो, तुम चलिए इसका जवाब बताइए, इस तरह से, है ना, ऐसा मॉनिटर करता है, ठीक है। तो इसी तरह से अध्यक्ष भी यही करता है वहां पर, लेकिन वो बैठक कभी भी आगे नहीं बढ़ेगी अगर वो गणपूर्ति कोरम जैसे संख्या ना हो, मतलब कि क्लास में, उस क्लास में, विधानसभा की क्लास में अगर जितनी भी टोटल सीटें भरी हैं किसी भी राज्य में, मान लीजिए राजस्थान की 200 सीटें हैं, अगर इसका भी एक बटा दस मतलब कि 20 सदस्य भी क्लास में प्रेजेंट नहीं है विधानसभा की क्लास में, तो ऐसे में उस क्लास को आगे नहीं बढ़ा सकते, ठीक है, ऐसे में उसकी बैठक को आगे नहीं बढ़ा सकते। तो कितना होना चाहिए, एक बटा दस तक सदस्य होना चाहिए, उससे कम नहीं होना चाहिए, 20 होने चाहिए। जैसे राजस्थान के सदस्य 200 में से अगर एक बटा दस निकाले तो 20 सदस्य होना चाहिए, लेकिन अगर 19 सदस्य भी बैठे हैं तो वहां पर बैठक पूरी, मतलब कि माना जाएगा कि यहाँ पर इनका कोरम फुल, फुलफिल नहीं हो पा रहा है, तो बैठक आगे नहीं बढ़ाई जाएगी, ठीक है। ये चीज समझ में आई आपको। नेक्स्ट बच्चों, ये चीज सब में है, ये राज्यसभा में भी, लोकसभा में भी, विधान परिषद में भी, हर चीज में यही चीज मांगते हो, ठीक है। विधानसभा का सत्र वर्ष में कम से कम कितनी बार आहूत किया जाना आवश्यक है? दो बार, ठीक है, दो बार तो बैठकें होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट, विधानसभा की बैठक की अंतिम तिथि तथा दूसरी बैठक की प्रथम तिथि के बीच में कितने समय से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए? देखिए, कोई बैठक अगर जनवरी में बैठी है तो उसके बाद छह महीने के बाद कोई भी बैठक नहीं होनी चाहिए, उससे पहले ही आप करवा लो, ठीक है, उससे पहले आप चाहो तो जून में करवा लो, ठीक है, लेकिन उससे बाद मत करवाओ, छह महीने होने पर मत कराओ।
ठीक है, छह महीने बाद नहीं करवानी है ऐसा रूल कहता है, तो छह महीने, ठीक है, छह महीने से ज़्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए, छह महीने के अंदर करवा लीजिए। ठीक है, जनवरी में पहली बैठक हुई है तो जनवरी के आखिरी तारीख, जहां पर भी आखिरी बैठक हुई उसके आखिरी तारीख से लेकर देखा जाए तो छह महीने पूरे नहीं होना चाहिए। ठीक है, जून तक आप कर लो, जुलाई में आपको नहीं करनी है, ऐसा रूल कहता है। नेक्स्ट, विधानसभा अध्यक्ष का चुनाव कौन करता है? तो विधानसभा के सदस्य ही उनमें से अपने अध्यक्ष का चुनाव कर लेते हैं। ठीक है, अध्यक्ष कौन है? मैंने बताया ना आपको, क्लास का मॉनिटर है, विधानसभा का मॉनिटर है। वो बताएगा कि तुम्हें शांति से बैठना है, अब तुम्हारी बारी है, तुम्हें बोलना है, अब तुम चर्चा करो, तुम्हारा क्या सवाल है, अब तुम पूछो, इस तरह से अध्यक्ष का यही काम होता है। ओके, नेक्स्ट, अस्थायी विधानसभा अध्यक्ष है ना, प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति कौन करता है? तो हमारे राज्यपाल जी करते हैं। क्या होता है प्रोटेम स्पीकर? जैसे कि विधानसभा की बैठक, मतलब कि विधानसभा का चुनाव हो चुका है, ठीक है, सारे सदस्य आ चुके हैं, राजस्थान के 200 सदस्यों का चुनाव हो गया है। अब ऐसे में तत्काल किसको अध्यक्ष बनाए? भैया बैठक करनी है अभी, तत्काल अध्यक्ष किसको बनाए? क्योंकि ये तो एक प्रोसेस चलती है, चुनाव होता है उसके बाद ही है ना, मतलब उन्हीं के बीच में मत पड़ता है, विधानसभा के बीच में जो मेंबर्स है सब उन्हीं के बीच में ही मत पड़ता है और उसमें से किसी एक सदस्य को अध्यक्ष चुन लेते हैं। लेकिन तत्काल किसको बनाए? तो उसे प्रोटेम स्पीकर कहते हैं। ये अस्थायी है, तत्काल बनाया जाए जाता है जिसको, वो है प्रोटेम स्पीकर। तो ये राज्यपाल जी नियुक्त कर देते हैं उसी में से किसी भी सदस्य को, ठीक है, जब तक के लिए, तब तक कि एक जो प्रॉपर वे से चुनकर ना आए। ठीक है, नेक्स्ट, विधानसभा अध्यक्ष को उसके पद की शपथ कौन दिलाता है? तो शपथ ग्रहण करने की आवश्यकता ही नहीं है। कैसे समझिए, विधानसभा का जो अध्यक्ष है ये कभी भी अध्यक्ष के पद पर रहते हुए शपथ ग्रहण नहीं करेगा, लेकिन अगर ये शपथ क्या, लेकिन ये शपथ तो ग्रहण करेगा, ठीक है, विधानसभा का व्यक्ति है भैया तो शपथ तो ग्रहण करेगा, लेकिन अध्यक्ष के रूप में नहीं, एक जो नॉर्मल सदस्य है उसके रूप में करेगा। मैंने आपको बताया ना अभी, विधानसभा में पहले ये लोग निर्वाचित होकर आते हैं, उसके बाद उसमें से कोई एक बन जाता है अध्यक्ष। तो पहले तो वो सदस्य बनाना विधानसभा का, इसलिए पहले वो विधानसभा के सदस्य के रूप में शपथ लेता है, लेकिन कभी भी अध्यक्ष के रूप में नहीं लेता है। इसलिए कहते हैं शपथ ग्रहण की इसको आवश्यकता की जरूरत नहीं है, क्योंकि शपथ ले चुका है एक नॉर्मल सदस्य के रूप में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, विधानसभा के निर्वाचित क्षेत्रों में अनुसूचित जाति और जनजातियों के प्रतिनिधित्व के लिए सुरक्षित निर्वाचन क्षेत्रों की व्यवस्था है। ऐसे निर्वाचन क्षेत्रों की कुल संख्या कितनी है? पूरे भारत से करीबन 1142 सदस्य आएंगे, ठीक है, इतने पूरे आएंगे एससी एसटी कैटेगरी वालों के लिए। ओके, चलिए नेक्स्ट, विधानसभा अध्यक्ष स्पीकर क्लास का मॉनिटर, ओके, अपना त्यागपत्र किसको देगा? विधानसभा के उपाध्यक्ष को देगा। देखिए उपाध्यक्ष कौन होता है?
क्लास है, है ना, मैं क्लास से कंपेयर कर रही हूँ क्योंकि समझाना आसान हो जाएगा। विधानसभा का ही अध्यक्ष है जिसे हम स्पीकर कहते हैं। प्रोटेम स्पीकर कौन है? जो अस्थायी है, जिसे राज्यपाल ने नियुक्त किया है, ठीक है, कुछ समय के लिए इसको बना दिया गया। लेकिन राज्यसभा के ही सदस्य मिलकर फिर जो एक प्रॉपर जो बनाना है, मतलब जो सही तौर पे एक अध्यक्ष होना चाहिए, वो स्पीकर विधानसभा के सदस्य द्वारा चुना जाता है, ठीक है, यहाँ पर राज्यपाल जी द्वारा नहीं चुना जाता। बच्चों ध्यान रहे, तो इसमें एक उपाध्यक्ष भी होता है। अगर इन केस अध्यक्ष जी एब्सेंट है तो अध्यक्षता कौन करेंगे? हमारे उपाध्यक्ष करेंगे। उपाध्यक्ष भी एब्सेंट है तो लो अब इस बैठक की अध्यक्षता कौन करेंगे? तो उसी में से कोई एक वरिष्ठ इंसान को परमिशन दे देंगे कि भैया आप ही कर लो, चलो ठीक है अध्यक्षता। अब आप मॉनिटर कर दीजिए किसको खड़े होना है, अब किसको बैठना है, किसको बोलना है। अब ठीक है, चर्चाएं होती है, आपने देखा है कितने सारे बिल फटते हैं, क्या क्या होता है वहां पर, ठीक है। आप चाहो तो एक वीडियो सर्च करके देख लीजिए, विधानसभा का हंगामा, ये लिख के आप सर्च करना, आपको सब पता चल जाएगा, ठीक है, वहां पर क्या होता है, ठीक है। चलिए ये आपको समझ में आया, मतलब ये एक दूसरे को अपना वैसे त्यागपत्र देते हैं। इनको सीट छोड़नी है तो अपना त्यागपत्र उपाध्यक्ष को देंगे, उपाध्यक्ष को सीट छोड़नी है तो अपना त्यागपत्र विधानसभा के अध्यक्ष को दे देंगे। ओके, नेक्स्ट, विधानसभा अध्यक्ष को किस प्रकार पद से हटाया जा सकता है? तो कोई यहाँ पर विशेष बहुमत की जरूरत नहीं होती है, एक साधारण प्रोसेस चलती है। विधानसभा का जो अध्यक्ष है उसको पद से अगर हटाना चाहते हैं उसी सभा के मेंबर, तो विधानसभा के सदस्यों द्वारा साधारण बहुमत से पारित संकल्प द्वारा हटा दिया जाएगा। ओके, नेक्स्ट, विधानसभा अध्यक्ष या उपाध्यक्ष को हटाने से संबंधित प्रस्ताव पेश करने के लिए कितने दिन पूर्व इसकी सूचना अध्यक्ष या उपाध्यक्ष को देना चाहिए? कितने दिन पहले ही बता दो भैया कि विधानसभा अध्यक्ष जी आपको हटा रहे हैं पद से, 14 दिन पहले, ठीक है, 14 दिन पहले उनको सूचना दे दो। अब ऐसे में क्या होगा, या तो विधानसभा के अध्यक्ष अपनी मर्जी से त्यागपत्र दे देंगे कि भैया आप मुझे हटाने वाले हैं, इससे पहले मैं ही त्यागपत्र दे दूं, या फिर विधानसभा के अध्यक्ष को हटाने के लिए एक प्रोसेस चलेगी, साधारण बहुमत डलेगा, पारित हो गया तो भैया आपको हटा दिया जाएगा। नेक्स्ट, राष्ट्रीय मंत्री परिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी है? हमारी विधानसभा के प्रति उत्तरदायी है। इसका मतलब एक भी मंत्री के खिलाफ अगर अविश्वास का प्रस्ताव आ गया तो पूरा का पूरा मंत्री परिषद त्यागपत्र दे देगा, ठीक है। इसलिए सामूहिक रूप से उत्तरदायी होता है विधानसभा के प्रति। विधानसभा में कभी भी इनके खिलाफ अविश्वास का प्रस्ताव पत्र नहीं आना चाहिए। ओके, नेक्स्ट, राज्य विधानमंडल का कोई सदस्य अपने सदन की आज्ञा के बिना सत्र से लगातार कितने दिनों तक अनुपस्थित रहता है तो सत-, सदन उसे निष्कासित करके उसके स्थान को रिक्त घोषित कर देता है। बच्चों इसका मतलब समझिए, देखिए क्या होता है, बैठकें होती है ना, विधानमंडल की कोई बैठक हुई है तो मान लीजिए वो करीबन 75 डेज तक चली वो बैठक, तो ऐसे में जो 60 दिन तक कोई व्यक्ति वहां पर प्रेजेंट नहीं रहा और वो उस सदन का मेंबर है, तो ऐसे में और उसने किसी को सूचना भी नहीं दी कि मैं बीमार हूँ क्या हूँ, कुछ भी नहीं बताया उसने, तो ऐसे में अगर 60 दिन तक एब्सेंट है तो उसको वहां के सदन वा-, सदन में उसकी जगह को खाली माना जाएगा, ठीक है, उसको हटा दिया जाएगा वहां से। ओके जी, समझ में आ गया। तो 60 दिन तक, 60 दिन तक अगर वो ऐसा करेगा, किसी को बताएगा नहीं और सत्र की बैठक में आएगा नहीं, तो उसको एब्सेंट मतलब हमेशा के लिए निकाल दिया जाएगा। ओके, और उसकी जगह को खाली माना जाएगा। नेक्स्ट, राज्य विधानसभा के सदन की बैठक के लिए गणपूर्ति, गणपूर्ति कितने सदस्य होने चाहिए? सदन की कुल सदस्य संख्या का 10वां भाग, ठीक है, राजस्थान की 200 सीटें हैं, उसमें से 10वां भाग कर दीजिए 20, 20 सदस्य होंगे क्लास में, तभी क्लास बढ़ेगी आगे, वरना नहीं बढ़ेगी। ओके, नेक्स्ट, राज्य के विधानसभा के सत्रावसान के आदेश किसके द्वारा दिए जाते हैं? सत्रावसान का मतलब समझिए, एक सत्र होता है, सत्र मतलब कि बैठक चल रही है अभी, है ना, क्लास चल रही है, सत्र मतलब क्लास चल रही है। सत्रावसान मतलब कि क्लास की छुट्टी हो गई है अब, ठीक है, मतलब मान लीजिए गर्मियों की छुट्टी पड़ गई एक तरह से, तो जो छुट्टियां जो पड़ रही है ना उसको सत्रावसान कहते हैं। तो छुट्टियों की घोषित कौन करेगा? हमारे राज्यपाल जी करेंगे, ठीक है, समझ में आया? कंपेयर करके पढ़ा रही हूँ, समझ में आ रहा है, इजी पढ़ रहा होगा समझाने में कि देखिए क्लास तो बैठी थी तो उसको सत्रह हमने कहा, लेकिन जैसे छुट्टी पड़ गई, मतलब कि छह महीने का फर्क नहीं होना चाहिए ना दो बैठकों के बीच में, तो जो छुट्टियां जो गैप है ना उसको सत्रावसान कहते हैं। तो इसको कौन, मतलब इसका आदेश कौन देगा? हमारे राज्यपाल जी। ओके, सेम प्रोसेस है बच्चों, जो केंद्र की विधायिका में मैंने पढ़ाया है ना आपको, सारी चीजें यहाँ पर है, सेम प्रोसेस है, बस मुझे लोकसभा की जगह यहाँ पर विधानसभा बोलना पड़ रहा है और राज्यसभा की जगह विधान परिषद बोलना पड़ रहा है, ठीक है, और राष्ट्रपति जी के जगह राज्यपाल का नाम लेना पड़ रहा है और प्रधानमंत्री जी के जगह मुख्यमंत्री का नाम लेना पड़ रहा है। सेम चीज है बच्चों, कोई फर्क नहीं है। मैंने आपको बहुत ही अच्छी तरह से पढ़ाया है केंद्र की विधायिका। ओके, आप वीडियो जरूर देखिएगा, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विधानसभा का सदस्य रहे बिना कोई भी व्यक्ति कितने दिनों तक मंत्री पद पर आसीन रह सकता है? छह माह तक। सेम प्रोसेस है जैसे हमारे केंद्र की विधायिका में। देखिए विधानसभा का, विधानसभा में से, एक्चुअल में क्या होता है, विधानसभा में जो बहुमत दल का नेता होता है वो हमारे मुख्यमंत्री जी होते हैं। मुख्यमंत्री जी राज्यपाल जी को कहते हैं कि सर ये लिस्ट है मेरे पास, आप इन्हीं में से मेरा मंत्री पर, मेरा मंत्री परिषद बना दीजिए। तो राज्यपाल जी नियुक्त कर देते हैं मंत्री परिषद के व्यक्तियों को हमारे मुख्यमंत्री जी के लिए, ठीक है। तो जो मुख्यमंत्री जी के लिए जो मंत्री परिषद बनाया गया है वो व्यक्ति कहाँ से आएंगे? या तो वो विधानसभा के व्यक्ति रहेंगे या तो विधानसभा के बाहर के रहेंगे। अगर बाहर का है तो उसको छह महीने का वक्त दिया है कि आप विधानसभा या विधान परिषद दोनों में से किसी एक की सदस्यता ले लो, अन्यथा सिर्फ छह महीने तक मंत्री के पद पर बने रहोगे, खुश रहोगे, उसके बाद आपको पद से हटा दिया जाएगा। यही बात मुख्यमंत्री जी के लिए भी रहती है। जरूरी नहीं है मुख्यमंत्री जी उसी बहुमत दल का नेता हो, बाहर का भी बनाया जा सकता है। तो ऐसे में उनको भी ये चीज बोली जाती है कि आपको छह महीने के अंदर अध्यक्षता लेनी है, ठीक है, या सदस्यता लेनी है, विधानसभा के लिए लो या विधान परिषद के लिए लो, ठीक है। नेक्स्ट, विधानसभा सदस्यों का निर्वाचन किसकी देखरेख में होता है? बच्चों जो मैंने अभी आपको बताया सेम प्रोसेस हमारे केंद्र में भी होती है। ओके, हाँ, क्या है क्वेश्चन नेक्स्ट? विधानसभा सदस्यों का निर्वाचन किसकी देखरेख में होता है? किसकी देखरेख में होता है? निर्वाचन आयोग, ठीक है, निर्वाचन आयोग की देखरेख में विधानसभा सदस्यों का निर्वाचन होता है। ओके, ये देखरेख करते हैं कि सही तरीके से कोई व्यक्ति चुना जा रहा है नहीं, या फिर कुछ घपला वगैरह हो रहा है। ओके, तो निर्वाचन आयोग एक तरह से एक पूरी टीम है जो देखती है कि ये चीज़ें सही हो रही है या नहीं, कोई पैसा देकर ज़बरदस्ती तो नहीं आ रहा, खरीद तो नहीं रहा, ऐसा वैसा सारी चीज़ें ये देखते हैं। किस राज्य की विधानसभा में दो महिलाओं की नियुक्ति राज्यपाल कर सकता है? ठीक है, जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर एक हमारा स्पेशल राज्य है जहां पर दो महिलाओं की नियुक्ति राज्यपाल जी कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट, उत्तराखंड विधानसभा में एक सदस्य नामित किया जाता है किसके द्वारा, है ना, किसको नामित किया जाता है? ये एंग्लो इंडियन समुदाय से होता है। एक्चुअल में ये किसके द्वारा किया जाता है? हमारे राज्यपाल जी द्वारा। ठीक है बच्चों, वैसे ये सेम चीज है हर विधानसभा के लिए। ठीक है, हर विधानसभा में एक एंग्लो इंडियन समुदाय का सदस्य निर्वाचित होता है। ओके, उत्तराखंड विधानसभा यहाँ नाम लिखा हुआ है, लेकिन अगर किसी भी राज्य का पूछा जाए तो एक एंग्लो इंडियन रहता है। एंग्लो इंडियन क्या है? सिंपल भाषा में मैं बोलूँ तो उसके पिताजी अंग्रेज हैं और उसके माताजी हमारे भारतीय हैं, और जो बच्चा हुआ है वो है एंग्लो इंडियन। ठीक है, तो वो एक सदस्य तो होगा विधानसभा में। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सत्य है? ठीक है, इसमें से कौन सी चीज सत्य है? तो बच्चों ध्यान रहे, जम्मू कश्मीर विधानसभा की अवधि पहले कभी छह साल हुआ करती थी 370 हटने से पहले, लेकिन अब हर इसकी पाँच साल कर दी गई है और अब वैसे हर राज्य की देखे जाए तो पाँच साल की अवधि है हर व्यक्ति की जो विधानसभा का सदस्य है। ठीक है, विधानसभा के सदस्य की बात हो रही है यहाँ पर। ओके, नेक्स्ट, राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा के प्रवर्तन की स्थिति में विधानसभा की अवधि को एक वर्ष के लिए बढ़ाया जाता है, इसको मैं बता चुकी हूँ अभी। और राज्य विधानसभा का विघटन उसके गठन के बाद किसी भी समय किया जा सकता है, इसके लिए यह आवश्यक नहीं कि राज्य विधानसभा की बैठक हुई है। इसका एग्जाम्पल अभी है केरल, मैंने बताया आपको। तो उपयुक्त सभी बच्चों सारी चीजें बिल्कुल करेक्ट है, ये सब मैं डिस्कस कर चुकी हूँ। ओके, नेक्स्ट, कोई विधेयक धन विधेयक है नहीं, इसका निर्णय राज्य में कौन करता है? कौन करते हैं? तो हमारे ये सॉरी विधानसभा का अध्यक्ष करता है। ठीक है, कौन करेगा? विधानसभा का अध्यक्ष इस चीज को डिसाइड करेगा कि धन विधेयक ये है या नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट, राज्यों की विधानसभा को कितनी समयावधि के अंदर संवैधानिक संशोधन विधेयक को स्वीकार अथवा अस्वीकार करना पड़ता है? कोई निश्चित सीमा नहीं है। इसका मतलब ध्यान से सुनेगा, राज्यों की विधानसभा को कितनी समयावधि के अंदर संवैधानिक संशोधन विधेयक को स्वीकार अथवा अस्वीकार करना पड़ता है। इसका मतलब ये बच्चों देखिए, बहुत सारे विधेयक होते हैं, बिल होते हैं। एक धन विधेयक वो है जो सिर्फ विधानसभा में आता है, वित्त विधेयक होता है, ठीक है, और एक साधारण विधेयक होता है, और एक जो मेन विधेयक है बच्चों वो है संवैधानिक संशोधन विधेयक। संवैधानिक संशोधन मतलब जो हमारा संविधान है उसमें ही अगर कुछ बदलाव करना है तो ये प्रोसेस तो संसद में चलेगी हमारे, लेकिन साथ ही साथ राज्यों के विधानसभाओं को भी परमिशन दी जाती है कि आप इस पे चर्चा करें और जो आपका डिसीजन है वो हमें बताएं। तो हमारे राज्य में जितने भी राज्य विधानसभा वाले राज्य हैं उसमें से अगर 50% विधानसभा भी अगर इस चीज़ को हाँ भर देगी तो ये विधेयक पास माना जाता है। ओके, 50% लोगों की ही आवश्यकता पड़ती है। तो यही पूछा इनसे कि स्वीकार करना या अस्वीकार करना, इसके लिए उनको कितना समय दिया जाता है, तो कोई निश्चित सीमा नहीं है। देखिए, क्योंकि संविधान में संशोधन होना ये बहुत बड़ी बात होती है, है ना, पूरे देश में लागू हो जाती है, तो इसके लिए बहुत ज़्यादा विचार विमर्श करना पड़ता है। तो इसके लिए सोचने की कोई वो समय अवधि नहीं दे रखी है, आप कितना भी सोचें, आप जितना सोच सकते हैं उतना सोचें, ठीक है। नेक्स्ट, भारत में विधानसभा चुनाव किस आधार पर होते हैं? किस आधार पर होते हैं प्यारे बच्चों? वयस्क मताधिकार, 18 साल से ऊपर के व्यक्ति मत डालेंगे। ओके, आप भी जरूर डालिएगा। नेक्स्ट, यदि किसी राज्य विधानसभा के निर्वाचन में निर्वाचित घोषित होने वाला प्रत्याशी अपना क्षिप्त राशि खो देता है तो उसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है कि निर्वाचन लड़ने वाले प्रत्याशियों की संख्या बहुत अधिक थी। ओके, चलिए नेक्स्ट, किसी विधानसभा में कोई धन विधेयक निम्न में से किसकी अनुमति के बिना प्रस्तुत नहीं किया जा सकता? किसकी अनुमति के द्वारा? राज्यपाल जी के द्वारा। देखिए, धन विधेयक, धन विधेयक जो होता है, जो ये लाने से पहले हमेशा राज्यपाल की परमिशन लेनी पड़ती है, उसके बाद ही ये आता है, ठीक है, सदन में। और ये सिर्फ और सिर्फ राज, किसमें, विधानसभा में, या फिर अगर केंद्र की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में आता है, कभी भी राज्यसभा या फिर विधान परिषद में ये नहीं आता है, ठीक है। ये सिर्फ और सिर्फ विधानसभा में पहले आता है, तो उसको लाने से पहले भी हमारे राज्यपाल जी की परमिशन लेनी पड़ती है, और अगर केंद्र में आ रहा है तो हमारे राष्ट्रपति जी की परमिशन लेनी पड़ती है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यों में मनी बिल प्रस्तुत किया जा सकता है। राज्यों में मनी बिल प्रस्तुत किया जा सकता है केवल विधानसभा में। मनी बिल को ही धन विधेयक कहते हैं। ये केवल और केवल विधानसभा में प्रस्तुत किया जाता है। क्या होता है धन विधेयक? धन विधेयक एक्चुअली कर से रिलेटेड है, ठीक है, कर से रिलेटेड होता है। ये जो भी टैक्स वगैरह मिल रहा है, कितना मिला कितना नहीं मिला, उस चीज़ को पेश करना। ओके, नेक्स्ट, विधानसभा में किसी दल के निर्वाचित सदस्यों के दल बदल पर निम्नलिखित में से किसने प्रतिबंध लगाया है, है ना। विधानसभा के किसी दल के निर्वाचित सदस्यों के दल बदल पर निम्नलिखित में से किसने प्रतिबंध लगाया है? तो बच्चों ध्यान रहे, संविधान का 52वां संविधान, संविधान संशोधन। इसका मतलब ये हुआ, देखिए होता क्या था, पहले लोग दल बदल करते थे, जीत कर तो आ जाते, लेकिन अगर उन्हें कोई खरीदना चाहे तो उनको अपने दल में मिला लेते, तो उसको दल बदल का नाम रख दिया, ठीक है। वैसे अनुसूची 10 में ऐसा लिखा हुआ है दल बदल का।
तो इस चीज़ पर प्रतिबंध लगा दिया गया कि ऐसा कोई नहीं करेगा भैया, अगर आप दल बदल करते हैं तो जहां से आप जीत कर आए हैं तो ऐसे में आपकी पूरी सीट चली जाएगी, ठीक है, आपको निकाल दिया जाएगा, डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा और फिर वापस से आपको उस क्षेत्र से जिस दल में आप जाना चाहते हैं उस दल के नाम पर आपको आना पड़ेगा, ठीक है। तो इस पर प्रतिबंध लगा दिया गया क्योंकि बहुत ऐसा हो रहा था, ऐसे में तो कोई भी किसी को खरीद लेगा, ठीक है। तो संविधान का 52 संवैधानिक संशोधन का कानून आ गया था कि दल बदल नहीं करना है आपको, ठीक है। नेक्स्ट, राज्य विधानसभाओं में आंग्ल भारतीय समुदाय के लिए प्रतिनिधित्व का प्रावधान भारत के संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा किया जाता है? तो करेक्ट आंसर है अनुच्छेद 333, ठीक है। 333 लिखा अनुच्छेद में लिखा हुआ है कि राज्य के विधानसभाओं में आंग्ल भारतीय समुदाय के एक व्यक्ति को तो लेना ही पड़ेगा। ओके, चलिए नेक्स्ट बच्चों, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य के विधानसभा की सीटों की संख्या सर्वाधिक है? सबसे ज़्यादा इसमें कौन से राज्य की सीटें हैं? तो वो है पश्चिम बंगाल की। चलिए, पश्चिम बंगाल की कितनी है? 294 है। बिहार की कितनी है? 243 है। हमारे मध्य प्रदेश की कितनी सीट है? 230 है। तमिलनाडु, ठीक है, तमिलनाडु की कितनी सीट है? 234, ओके, 234, ठीक है, कितनी है? 234। इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। पश्चिम बंगाल की है 294, बिहार की 243, मध्य प्रदेश की 230 और तमिलनाडु की 234, ठीक है, इन सीटों को जरूर याद रखिएगा। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य विधानसभा तथा लोकसभा में महिलाओं के लिए आरक्षण बिल में कितने आरक्षण की बात कही गई है? कितनी बात कही गई है? 33%, ठीक है, 33% महिलाएं भी होनी चाहिए। ओके, राज्य की विधानसभा या लोकसभा, इनमें करीबन महिलाओं 33% तो होनी चाहिए। ओके, इतनी महिलाएं होनी चाहिए। नेक्स्ट, पूरे 100% वहाँ पर सिर्फ मेल नहीं रहेंगे, 33% उसमें से तो महिलाएं तो होनी चाहिए। ओके, नेक्स्ट, राज्य विधानमंडल का निचला सदन कौन सा? निचला सदन विधानसभा। ओके, विधानसभा राज्य की बात करें तो केंद्र में, केंद्र की संसद में निचला सदन क्या है बच्चों? वो है हमारा लोकसभा। लास्ट क्वेश्चन हमारी वीडियो का, संविधान के किस भाग में राज्य विधानमंडल का प्रावधान किया गया है? ठीक है, वैसे राज्य की बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो वो भाग 6 में है। ठीक है, कैसे याद करवाया था? स्टेट्स लिखे है ना, राज्य का क्या मतलब होता है? स्टेट होता है, तो हम यहाँ पर स्टेट्स लिखेंगे क्योंकि बहुत सारे स्टेट्स हैं हमारे देश में। तो अब यहाँ पर आप अल्फ़ाबेट काउंट करिए कितने हैं, 1 2 3 4 5 6, 6 अल्फ़ाबेट हैं। तो इस तरह से आपको याद हो जाएगा कि स्टेट के बारे में संविधान के भाग 6 में लिखा हुआ है। ओके, चलिए आज के लिए इतना काफ़ी है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आती है तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.